मिलावट, मिलावट, मिलावट 31 जुलाई 2018 गोवा में कुजा नकली अंडो का मुद्दा जहां खुद विधायक ने विधान सभा में लहराये थे नकली अंडो के सैंपल जुलाई 10, 2018 जब जमशेदपुर साक्ची के रिलाइंस फ्रेश स्टोर में प्लास्टिक के अंडे बिखने की सूचना मंत्री सर्यूर राय को दी गई कोलकाता, दिल्ली, महराश्च्रा हर जगह से खबरें आई नकली अंडो की कोई ने फेक चाइनीज एक्स कह रहा है जो चीन से इंपोर्ट हो रहे है तो कोई कह रहा है कि लोकली कुछ लोग इंवाल्व है नकली अंडो के इस सिंडिकेट में माना, आज के इस दोर में हर चीज में मिलावट है लेकिन समझ नहीं आता कैसे कुछ लोग चंद कागस के टुकड़ों के लिए लोगों की जिंदगी से किलवार करने पर उतारू क्या स्वार्थ इतना महत्वपूर्ण हो गया है कि अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए अगर किसी और की बली चड़ा दी जाए तो भी जायस है इन मिलावट खोरों के जमीर जैसे निलाम हो गए है इस बाजार में शौक खरीदने के लिए आज हम इस वीडियो से खुलासा करने जा रहा है कि कैसे बनाये जा रहे हैं ये नकली अंडे भारत में नकली अंड़ा बनाने का कारोबार फलफूर रहा है यहां अंडे का दुरूनी पीला भाग याने की योक और उसका बाहरी सफेध हिस्सा यहने की एग वाइट सोडियम अलगिनाइट एल्यूम जिलेटिन खाने योग कैल्शियम से तयार किया जा रहा है इतना ही नहीं इसमें पानी और खाने के योग यो रंगो को मिला कर उसे हूबहू असली अंडे की शकल दी जा रही है सबसे पहले हलके गर्म पानी यहने कुनगुने पानी में परियाप्त मातरा में सोडियम अलगिनाइट लेते हैं और इसे अच्छी तरह से मिला कर अंडे के सफेध आकार की तरह तयार किया जाता है फिर यह से जिलेटिन और बेंजोईक एसिट एलियूम वो अन्य दूसरे रसायनों के साथ मिला कर अंडे का सफेध हिस्सत तयार किया जा रहा है अंडे के पीले हिस्से को तयार करने के लिए सिर्फ पहले से तयार मिश्रण में खाने योग ये पीले नीबू का रंग दे दिया जाता है इसके बाद तयार सफेध और पीले हिस्से को कैलशियम को राइट के साथ मिश्रित कर अंडे के आकार में ढाल दिया जाता है नकली अंडे के कारोबार का ये था असली सच देखने में असली और नकली अंडे लगभग एक जैसे ही दिखते हैं इनको सिर्फ देखकर इनके बीच का अंतर समझवाना इतना आसान नहीं इनके बीच का अंतर समझने के लिए इसको थोड़ा बारीकी से देखना पड़ेगा कैसे आईए बताते हैं इन 6 चीजों का ध्यान रखी आप अगर आपने इन 6 टिप्स को फॉलो किया तो आप पहचान लेंगे कि नकली अंड़ा कौन सा है और असली अंड़ा कौन सा है ध्यान से सुनियेगा नमबर एक नकली अंड़े की सबसे पहली पहचान होगी कि इसका छिलका थोड़ा सक्त होगा हाड होगा असली अंडे के तुलना में ये थोड़ा खुरदूरा भी होगा इसके अलावा छीलके के अंदर रबर नुमा कोटिंग भी होगी नकली अंडों की पहचान करने का एक आसान तरीका है उसकी चमक अगर आपको अंडे के चिलके उजले और अधिक चमकदार नजर आएं तो समझ लें कि अंडे नकली हो सकते हैं क्योंकि असली अंडों पर ज्यारा चमक नहीं होती नमबर दो अंडे के चिलके को देखने के बाद आप अंडे को फोड़िये इसको फोडने पर इसके अंदर का पीला योग और सफेध हिस्सा बाहर निकलेगा यहां आपको एक और चीज देखने को मिलेगी वो यह कि नकली अंडे को फोडते ही उसे प्लेट में निकाल कर देखने पर इसका योग कुछी सेकंड में पिखल कर सफेध हिस्से के साथ मिलना शुरू हो जाएगा वहीं असली अंडे का पीला योग तब तक नहीं पिखलता या फटता जब तक आप इसे खुद अपने हातों से फेटेंगे नहीं अगर आप अंडे को हिला कर देखें तो असली अंडा कभी आवाज नहीं करेगा जबकि नकली अंडे को हिलाने पर आप इसके अंदर से साफ आवाज आती सुन सकते हैं नमबर चाप, नकली अंडे के छिलके को जला कर देखें तो इसका प्लास्टिक कोटिंग जल जाएगा। इसके जलने से बिलकुल प्लास्टिक के जलने की बदबू जैसी स्मेल आएगी और ये धीरे धीरे आज से सिकुड़ता जाएगा जैसे प्लास्टिक सिकुड़ता है। नमबर पांच, नकली अंडों की एक और पहचान है कि पक जाने के बाद ये पानी में डूबते नहीं, बलकि उपर ही तैरने लगते हैं, वहीं असली अंडे उबल कर भारी हो जाने के वज़ा से पानी में डूब जाते हैं नमबर छे, नकली अंडों को कई दिनों तक भी बाहर खुले में छोड़ दिया जाये, तो भी इनमें ना तो मक्खिया बिन भिनाएंगी और ना ही चीटिया इनमें कोई भी इंटरस्ट लेंगी ना ही चीटिया आएंगी। इन 6 टिप्स का ध्यान रखी और चितना हो सके इन 6 टिप्स को सभी के साथ शेयर जरूर करें। ये सोचके कि छोड़ो ना, क्यों लड़ने जाये उन से, हम किसी दूसरी दुकान से ही ले लेते हैं। अगर आपने ऐसा सोचा तो याद रखना, आप भी इन मिलावट खोरों के बराबर जिम्मेदार होंगे इस जुर्म के। भारत में अंडों की बहुतायत में खपत होती है, अपना शरीर बनाने वालों से लेकर छोटे नन्हे बच्चों और कमजोर मरीजों तक को डॉक्टर अंडे खाने की सलाह देते हैं। अगर आपने जान बूझ कर इन मिलावट खोरों की रिपोर्ट नहीं की, तो आप से बड़ा गुनागार कोई नहीं होगा दोस्तों। जितना हो सके फर्ज निभाई अपना और इस वीडियो को भी भारत के हर कोने तक फैला दीजिए। धन्यवाद।